मैं गोरा कद्दू आप सभी का स्वागत करता हूँ दकद्दू स्माइल सो मेप को पावर्ट बाइ कद्दू जोक एंड माई जोक आफ आज के हमारे स्पेशल गेज टैर्डाइन की जवानी के डारेक्टर टकला नेता और उनकी एक्टरेस हसीना और कद्दू फुर के देश के भक्तो अपने गोले की भक्ती करो के डिरेक्टर प्रोडीसर और एक्टर काला कद्दू जी जोरदार तालियों से इनका स्वागत किया जाए हाँ तो सर काला कद्दू जी मैं आपसे एक सवाल पुछना चाहता हूँ आपको हमारे सो में आके कैसा लग रहा है क्या आपको कभी लगता था कि आप हमारे सो में कभी आ सकते हैं हमको तुम्हारे सो में आकर बहुत जादा मजा नहीं आ रहा है क्योंकि तुम हमको महमान की तरह बुलाए हो हम चाहते थे कि इस सो को हम होस्ट करें और रही बात तुमरे दूसरे प्रस्ण की तो तुमको मालून नहीं है, यह सो़्छ करने वाले हम थे, वो तो हम यह चिलर लर में काम नहीं करते हैं, इसलिए तुमको दे दिय करने के लिए, हां तो आपको यह शो़ोष्ट करने का मौका दिया जाएगा, हां तो काला कद्दु जी, एक बात बताईए, आपको लगता है ऐसा, कि आपकी फिल्म आपके फैंस को पसंद आएजी, अरे फैंस का क्या है, फैंस तो मूडी होते हैं, अगर आप उसको अच्छा से इंटर्टेंड कर सकते हैं, आपके कंटेंट में दम है, तो बोलेंगे फैंस, हम साथ साथ हैं, वरना हम आपके हैं कौन फैंस और फैन में एक सीं 57 को जैसे पंखा को हम लोग जब तक हैं तब ही तक हुग हवा देता है उसी तरिक है से फैंस को जब तक हम लिग मज़ा देते हैं तब फिर उल्हाव सपोर्ट करता है हां तो सोचिये काला कद्दू जी अगर फैंस को एसी बोला जाता तो लाइट जाने के बाद भी मज़ा आता ना काय की एसी का सर तो लाइट जाने के बाद भी रहता है हाँ यह लाइन आप बहुत मस्त बोले बहुत अच्छा लगा हमको दिल को छूगे हमरा हाँ तो काला कद्दूजी एक बात बताए दर्सक आपसे जानना चाहते है कि आपने अपने जीवन में बहुत गरी भी देखी थी बहुत श्ट्रगल करके आप इस मुकान पर पहुँचे है तो दर्सक आपसे यह जानना चाहते है लोग जब अमीर बन जाते है तो वो क्या भूल जाते है देखिए को राकद्दूजी अमीर होने के बाद हमने हिसाब से ज्यादा तल लोग दो चीज भूल जाते हैं एक कप सब्सकार को छोड़ कर अपना संस के लिए बहुत सारा कार खड़ीद लेते हैं आप पहले देखिए जब बदरेंब होता है तो अपना बड़ा सब्सक्ष्ण चित है प्यर पर kiss नीचे है और पईसा आने के बाद उम्रे देख कर पर उता है सामनेया काले का पोजीशन और पैसा देखकर पैठ चुता है इस पड़िवर्तन हो जाता है पैसा आने के बाद ज्यादा तरलोग में हां ये बात तो काला कद्दू जी आपने बिल्कुल सही बोला हां तो टकलानेता जी अरे रुकिये गोडा कद्दू जी सभी से आप ही पुछिएग लेकिन हम तो तुम ही से बात करेंगे क्योंकि I like it क्योंकि हमको तुम्रा जला पर नमच छिड़कने में अच्छा लगता है बहुत बढ़ियां लगता अनंद आता है दिल से मज़ा आता है तुम जो अपना फिल्म का नाम रखे हो डाइन की जवानी का सोच कर रखे इतनी मस्त हीरोईन है इसके हिसाथ से तो नाम होना चाहेगा फिल्म का हसीना की जवानी और तुमको डाइन की जवानी चाहिए थी तो सामने बैठी है ना खुशी जी उनको कहनी ले लिए अगर आप चाहते हैं हसीना जी से कोई सवाल करना तो कर सकते हैं पोछ सकते हैं अपमें दिल की भड़ास निकाल सकते हैं कद्जो जी हम हसीना जी के लिए गाना काएंगे हाँ हाँ गाईए गाईए किताबें बहुत सी पढ़ी होंगी तुमने मगर कोई चेहरा भी तुमने पढ़ा है पढ़ा है एलोंडे तु बुर्बद बढ़ा है जिस गली से निकलते हैं लड़की वहाँ बेहोस हो जाती है बेहुस तो होगी ना, नाते जो नहीं हो, ऐसे बता रहा है कि बेहुस हो जाती है जैसे बहुत खूपसूरत आग्मी है, आज तुम्हारा चेहरा में पढ़ने जैसे क्या है, तुम्हारा चेहरा तो सुरू होने से पहले ही खतम हो जाता है, बोलता है हमारा चेहरा में नूर है तुमको कोई लूड है जो तुमड़ा चहरा में लूड होगा बैटा चुचाब नीचे हसीना जी हमको पसंद आई और हम गाना नहीं गाए लेकिन इचले हैं बाहराद गाना गाने किताबे बहुत सी पढ़ी होंगी तुमने बैटा कभी तुम गए हो इसकूल हसीना जी हम सु आपको आपके बारे में दो तीन अफवा है जो सुने हैं बताइए सच है कि नहीं कि अगर राज को आप ज्यादा पानी पी लेते हैं तो आप विस्तर में ही कर देते हैं कि कौन बोलाई बात तुमको कौन ही गलत अफवा फेला रहा हमने बाले में पकर के लाओ उसको तो हटी तोर दे उसका ही सब जूट है और दूसरा अफवा हम सुने हैं कि नेतागरी में आने से पहले आप बस स्टैंड पर पॉकेट मारते थे सबका और दू-तीन बार भणि अधर अधर आदमी ही तुर तका का होगा जुट-फूट बोलता हमने बाले में वह आकर तुमको बलागी टकलाने तामरा पोकेट माला हां ऐसा बला बला तो उसको उसको काय बलाएंगे फिर से पोकेट मारिएगा क्या उस वाथ नहीं मार पाए फिर से मारनेगा अच्छा ह तुम्ही पर अपना काम करो अपना फिन परचार करने आदा हुए उसको करने दो फालबीबडी माई नेम इज लेला जादा बकाइती करोगे तो खिला देंगे केला ऑनला करना कर्दू जेव पर्णाम टकलानेताजी मैं आपका बढ़ बढ़ा दुषमन हूं अरे तुमक्र कोड़र दुष्मन करें हम कहीं है तुम्हरा कई करकी टकल आने तता जी कभी संजोग वस्ट आपकी मान को आप को इंगाण तुम्हारा दुष्मन तो दुष्मन को होना चाहिए हो तो हम है वो दुष्मन कहर रहने दीजिए इन सब बातों को चलिए हमारा एक थस्तावाल का जवाब दीजिए अगर आपको फॉलन में फल के दुकान में आलू बुखारा मंगना हो तो आप अंग्रेजी में कैसे मंगिएगा अरे हम सिर्फ वोट मंगते हैं बाकी कुछ नहीं में मंते हैं उठा के खांगे मैं हाथ तो आप उठा के खा लिजेगा ऑइचा को पंगनान का जिम्मेदारी घंड ऐस जाय लेकिन हम होते दो आप तो हम अिसंको जरूर बोलते प्लीस की इव मी वोट्तक को फीवर हो अपना जालो घर पसा अपना नेकिन काना कजड़ी आप तो सपना जीसे प्यार करते हैं ना देखो हमारे पास है सपना और मनी खाली तुम्हारा ही कमी था अपना का तबना आपना बनाइगा अपना सपना मनी मनी काला कद्दू जी मेरा यह बगल में एक ब्यूटी पार्लर है और हमारे पास एक special massage है आपके लिए चूना massage यह का होता है चूना massage चूना लगाती हो क्या हाँ इसमें हम लोग customer को चूना लगाते है और टकला ने तदी और काला कद्दू जी हमारे पास आप दोनों के लिए भी एक special massage है अरे कौन सा massage है तुम्रे पास मक्खन मसाज एक को मक्खन लगा और दूसरा से चटवा हो हाँ तो इसमें लगाएगा कौन और चाटेगा कौन यह तो बताओ काया कद्दू जी को लगा देंगे आप चाट लिएगा हमारे पास भी एक massage है जिसमें हम अपना हाथ में तेल लगाते हैं और सामने वाले का तेल निकालते हैं हाँ तो काला कद्दू जी आपने अपने फिल्म का इतना लंबा नाम क्यों रखा है क्योंकि हमारी फिल्म बहुत लंबी है लोग को पता तो चलना चाहिए कि फिल्म लंबी है इसलिए हम नाम ही लंबा रख दिए अरे आप अपने फिल्म का इतना लंबा नाम रखे है तो निकल के उसके पुष्टा में चला जाएगा तो लोग सिर्फ अबड़ाई फिल्म देखेगा दूसे कर नहीं हां तो काला कज्जु जी आपकी फिल्म रिलीज कब हो रही है पहले फिल्म को बढ़ने तो तब ना रिलीज करेंगे अभी तक तो खाली नामें सोचे हैं थोड़ काली हर चीज में हमसे जलता है मूँ ठाके आ जाता हमरे पीछे पीछे फिल्म बनाएगा रहे तुम है पहले फिल्म देखना सीख लो तब आना फिल्म बनाने ज्यादा मत बोलो रहे टेकला तुम नई तरी तुमरी दाइन है ना हसीना इसको लेकर हम उड़ जाएंगे और पर फिल्म में तुम ही रोल करना दाएंग का हाँ तोड़ जाना हमरा फिल्म का सुटिंग कंप्लीट हो गया है और यहीं पर तुमको हसीना लग रही है कि इतना मेकप करवा कि असली में नहीं लगे कि बिना मेकप का तब बात करना हमसे हां तो काला का तुजी आपके फिल् घ्राश करता है हमारा खालसा करना अखेत हैं टूसरे से लगते हैं औथihi को नुकसान पहूंचाते हैं गर की मां कुंसान पहुंचा आप Coryाकी बात है झीटने वाला देश को कि हम जीद गए उसको यह नहीं दिखाई दिता है उसका धट िमाता पर कितना नुकसान हो गया कितना प्रक्र्टव कु नुकसान हुआ इसको अपना जीट दिखाई दे़ आपना इगो दिखाई जो उतना कोला से प्यार करो जिस गोला में तुम्हें देस हैं गोला जी नहीं तो देस किस बात का होज का ठिकाने ही नहीं होता है इस चक्कर में कई प्रकार की प्रकर्टिक आपदा आती है देशों में जैसे भूका मित्यादी कई सारी अनेको बिमारियां होती है इन सारी युदों के चक्कर में ये तो उसी तरीके से हो गया जैसे एक महले में दो घर हैं और आपस में लड़ते रहते हैं सिर्फ अपनी ताकत की परसंसा करने के लिए अपने आपको उच्छा दिखाने के लिए और उनके यह जो बच्चे जन लेते हैं उनको सिर्फ अपना ही गार अच्छा लगता है क्योंकि जहां पले बड़े जहां सांस ली वही अच्छा सही गलत का फ़र्क नहीं होता है किसी को उन्हें जो बताया जाता है सिर्फ उसे ही सच मान लेते हैं इसलिए हम कहते हैं देश स से प्रेम करना चाहिए लेकिं सबसे पहले प्रकटिक से प्रेम करना चाहिए अपने त다면 अक्त चाहिए का ने सब Geoffrey में आपका स्थे सphasिद्वीया को धि करते हैं भी डूमरा धैस बचोंगे करते तो दूंभी स्वरिंगी करतंगे करते हैं चले से पानी होता कभी किसी ने ये सोचा है कि अगर ऐसे सरहदों के बढ़वारे नहीं होते तो ये दुनिया किती सुंदर लगती किसी को भी कहीं भी जाने के आजादी होती सही में आजादी ये होती सभी देश अपने आपको महान बोलते हैं बहुत अच्छी बात है लेकिन कभी ये सोचा है कि ये पूरी की पूरी स्रिष्टी ऊपर वाले की बनाई हुई है तो हम अगर सिर्फ अपने आपको महान बोलते हैं और दूसरे को कम आखते हैं इसका मतलब हम इस वर के बनाई हुई चीज़ पर प्रस्न उठा रहे हैं इस वर के लिए सब एक समान है कई लोग ये बोलेंगे कि ये सद्धे नहीं मिठ सकती है प्रैक्टिकल लाइफ में ये पॉसेबल नहीं है तो वो मुहावरा याद नहीं है दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं ह है अगर आप संभव करना चाहते हैं आप में हिम्मत है संभव करने की तो कुछ भी असंभव नहीं है सिर्फ सची लगन होनी चाहिए इमानदारी होनी चाहिए बलिदान देना होगा त्याग करना होगा सही निर्णे लेना होगा तब ही सब कुछ संभव है हाँ ये बात जो तो अपनी चीज की क्या दूरत है अपना भी इस्तेमाल करिए कड़्ूपुर के लोगों को मैंने कई बार ये बात बोली है लेकिन वह समस्ते ही नहीं है हम सब एकी गोले के निवासी हैं हमारा मा है उन गोला तो मा के किसी अंग को फूरी मां को प्यार कीजिये प्रत्रड़्टी इसवर की एक एक चीज से प्यार कीजिये तब देखिए जिंदगी आपको कितनी अच्छी लगेगी हम कद्दुपुर का लोग को ये भी मैसेज देना चाहते हैं कि देश वक्ति सिर्फ युद के मैदान में और जबान में नहीं होना चाहिए देश वक्ति दिल में होना चाहिए और अगर सिर्फ दिखाने के लिए करना है तो उसे करने की कोई आसकता नहीं है इतना ही देश बक्ती करना है तो देश से कड़ी भी मिटाओ, लोगों को सिक्षित करो, आप सी मत बेज मिटाओ, और सरकार को टेक्स इमांदारी से और समय पर भड़ो काला कद्दू जी आपका विचार तो बहुत उचा है, हम आसा करते हैं कि आप दोनों की फिल्म बहुत चले, यह सब भी कोई फिल्म है, आज कर लोग जवानी देखना चाहता है, इगोला नहीं, बले ही डाइन का जवानी हो, सब तुम इस तरह छीट में होता है, कि जवानी है देखेगा, बुड़ापा में आ गया है, लेकिन जवानी का चस्का लगा हुआ इसको, मेरा फिल्म चलेगा, हमको रेटिन जादा मिलेगा, तुमको कम मिलेगा, हाँ तो दर सको हूँ, आज के लिए इतना ही काफी था, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए हमारे चैनल माई जोको को सबस्क्राइब कर लिजिए, और कद्दू जोको तो करी रखा अबर नहीं किया है, तो उसको भी कर लिजिए